बड़े भुजूर्ग अक्सर कहते हैं कि खाना खाने के बाद तुरंथ पानी पीने वाला इंसान खुद अपने ही पैरों पर कुलहाडी मारता है हम सब जानते हैं कि जल ही जीवन है और हमारा शरीर पानी पर ही निरभर है इसलिए आज की दुनिया में हेल्थ सबसे बड़ी दौलत पन गया है इसलिए किसी भी जीव के लिए पानी का काफी महत्व है पर कई बार सिर्फ पानी को गलत ठंक से पीने की वज़ा से हमें हॉस्पिटल के धक्ये खाने पड़ते हैं और इलाज में पैसो को पानी की तरह भाना पड़ता है लेकिन अगर आप पानी पीने का सही तरीका समझ ले तो आप काफी सारी बीमारियों से बच सकते हैं जैसे की बाल जड़ना, इन डाइजेशन, जोडों में दर्द, माइग्रेन, किन प्रॉब्लम्स और किटनी से जुड़ी प्रॉब्लम्स तो चलिए अब बात करते हैं कि हमें पानी पीते वक्त किन चीजों का ध्यान रखना है नमबर दस हमें अक्सर ये लगता है कि अगर हम पानी नहीं पीएंगे, तो हमारी बाड़ी में पानी की कमी हो जाएगी पर ये बात बिल्कुल गलत है अगर आप अपने डाइट में फलो और हरी सबसियां शामिल कर ले, तब भी आपकी बाड़ी की पानी की रिक्वार्मेंट पूरी हो सकती है काफी सारे फल हैं, जिसमें पानी जादा मातरा में होता है जैसे कि तरपूस, स्ट्रॉबरी, अंगूर, खरबूजा, संत्रा, ब्लूबेरी तो आज से ही अपना पानी पीने का तरीका बदल देना है और फिर देखो कैसे आपकी लाइफ हेल्दी बन जाती है मैं जानता हूँ हमारे काफी सारे दोस्त गर्मियों के मौसम में के किचिन में एक मिट्टी का घड़ा रखना है एक तरह से देखा जाए तो मिट्टी का घड़ा एक नैचरल फ्रिज का काम करता है वो अपने आप ही पानी को जरुवत के हिसाब से ठंडा कर देता है और इसलिए आज भी आपको सभी घड़ों में फ्रिज के अलाबा मिट्टी के घड़े भी मिल जाएंगे पानी हिूमन बॉडी के लिए एक बहुत जरूरी एलिमेंट है ये तो हर किसी को पता है लेकिन जब भी ये टॉपिक हमारे सामने आता है तब हम इस तरह से पानी पीने लगते हैं मानो की जैसे अगर हमने हर दस मिनिट में पानी नहीं पिया तो हमारी मौत हो जाएगी इस तरह हद से जादा पानी पीना हमारे हेल्थ के लिए बिलकुल अच्छा नहीं है एक बात हमेशे याद रखना कि कोई भी चीज हद से जादा अच्छी नहीं होती है गर्मिया शुरू हो गई है और अब बहुत सारे लोग ठंडा पानी पीना जादा पसंद करेंगे लेकिन शायद ये जानकर आप चौक जाएंगे कि जो पानी आपको ठंडा ठंडा कूल कूल लगता है वो बिलकुल आपकी सेहत के लिए बहुत नुकसान कारक होता है एकदम ठंडा पानी पीने से हमारी बलड वैसल्स सिकुड़ जाती है और फिर बलड सेल्स बॉडी में ठीक से बलड नहीं पहुचा पाती अगर आप ठंडा पानी पीने के बाद कुछ खाते हैं तो ठंडा पानी खाने में मौजूद फैट को सॉलिड रिफाई कर देता है जिसे बॉडी को खाना हजम करने में जादा महनत लगानी पड़ती है इसके अलावा बहुत जादा ठंडा पानी पीने से एक लंबे समय के बाद जॉइंट पेन की प्रॉबलम भी होती है इसके अलावा ये हमारी हार ट्रेट भी स्लो कर देता है आज कल हर तरफ एक अजीब माइंड सेट फैला हुआ है कि हमें हर आदे घंटे में पानी पीना चाहिए एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में हर कोई थोड़ी थोड़ी देर में पानी के घूट भरता है और इसकी वज़ा से एड़टाइजिंग कंपनीज जिन्होंने लोगों को ये यकीन दिला दिया है कि हर घंटे पानी पीना चाहिए चाहे प्यास लगे या ना लगे पर अगर आप हर घंटे या फिर हर दस मिनिट के बाद पानी पीते रहेंगे तो आपकी बॉड़ी कन्फ्यूस हो जाएगी क्योंकि उसे तो पानी की जरुवत नहीं है जैसे मैं आपके दिमाग में पानी की मात्रा बढ़ सकती है और फिर काफी सारे हेल्थ और मेंटल इश्यूस हो सकते हैं पानी पीने का सही वक्त हो तभी होता है जब आपको प्यास लगी हो उस वक्त अगर आप चाहें तो जरुवत से थोड़ा ज़ादा पानी पी सकते हैं उसमें से आपकी बॉड़ी अपनी रिक्वार्मेंट के हिसाब से पानी सोख लेगी अकसर लोग खाना खाने के तुरंद बाद धेर सारा पानी खट-कट करके पी जाते हैं लेकिन हमें कभी भी खाना खाने के तुरंद बाद या पहले पानी नहीं पीना चाहिए जब हम खाना खाते हैं उस समय हमारा डाइजेशन सिस्टम पाचक के लिए जरूरी रस बनाना शुरू करता है लेकिन जब हम खाते खाते पानी पीते हैं, तो पानी उस रस को पतला कर देता है, जिस वजह से खाना पेट में जाकर ठीक से हजम नहीं हो पाता और सर जाता है अल्टिमेटली आपको गैस, इंडाइजेशन, फ्लोटिंग और कॉंस्टिपेशन जैसी प्रॉबलम होने लगती है, इसलिए हमें कभी भी खाने से पहले या बाद में पानी नहीं पीना चाहिए आपने टीवी या फिर मोबाइल में ऐसी काफी सारी कोल्डरिंग्स के एट देखी होंगी, जिसमें कोई एक्टर या सेलेब्रिटी खूट कूट करके कोल्डरिंग पीता है, और फिर बस हमें भी ऐसा कुछ करने का मन होता है, कहीं तो अपने कॉलेज में रेस भी लगाते ह कि कौन है, जो एक ही सांस में पूरी कोल्डरिंग पी सकता है, पर दोस्तों हमें कभी भी इस तरह तेजी से पानी नहीं पीना चाहिए, पानी किस तरह से हमारी बोडी में अंटर होता है, ये बात भी काफी important होती है, अगर एकदम तेजी से पानी पीएंगे, तो हमारी पानी तो पीते हैं, पर उससे हमें कोई फायदा नहीं होता है, नमबर तीन, पानी के बारे में एक ऐसी चीज़ बताऊंगा, जिससे अगर आप प्रॉपरली फॉलो करेंगे, तो आपके बोडी में पानी का लेवल नेच्रली मेंटेन रहेगा, सबसे पहली बात तो ये आत जरूरत है, जबकि इसका उल्टा, अगर आपका यूरीन पानी की तरहा सफेद रंका है, तो इसका मतलब है कि आपकी बोडी में पानी बराबर मातरा में हैं, नमबर दो, क्या आपको भी बाकी लोगों की तरहा खड़े-खड़े पानी पीने के आदत लग चुकी है, 90 प्र प्रॉब्लम्स को इन्वाइट करते हो, जब पानी हमारी बोडी में जाता है, तो किड्नी उसे फिल्टर करती है, लेकिन जब आप खड़े होकर पानी पीते हैं, तो पानी एक तेस फ्लो से शरीर में जाता है, और किड्नी उसे ठीक से फिल्टर नहीं कर पाती, और इस वज अगर हमें अपने शरीर को रोगों से दूर रखना है तो हमें डेली कम से कम 5-7 लीटर तक पानी पीना है जिससे हमें एपेंडी, कबसी आत और स्किन के रोगों से रहत मिलेगी और सही मातरा में पानी पीने से आपका मूड भी एकदम फ्रेश रहेगा साथ ही आप अच्छा करोगे तो दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा वीडियो हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा शियर करिएगा जाज़दा लोगों तक और ऐसी और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए फॉल